The Lallantop Show is sponsored by KhataBook in association with CoinSwitch Kuber.
झंझट से मुक्ति, खाता बुक से दोस्ती। खाता बुक, बिज़नेस हुआ इजी।
नमस्ते, सौरभ द्विवेदी नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lallantop Show. टीके की कमी के बीच आखिरकार मोदी सरकार ने अपनी नीति में बदलाव के शुरुआती संकेत दिए हैं। आज बड़ी खबर में बात इस पर करेंगे। साथ में जिक्र होगा मध्य प्रदेश के कोरोना वॉरियर्स का, जो शिवराज सिंह चौहान सरकार की नीतियों से खफा हैं। दिन भर के प्रमुख समाचारों से जुड़ी सुर्खियां भी होंगी, लेकिन सबसे पहले दिन का वीडियो।
इन सात सालों में जनता का जो हशर हुआ है वो मुझसे और छुपा हुआ नहीं है। जिस तरह से नाइंसाफियाँ हुई हैं सात सालों के अंदर, जिस तरह से डिस्क्रिमिनेशन हुआ है मासेस के बीच में, चाहे वो नौकरियों का मामला हो, चाहे लाइसेंसेस का मामला हो, चाहे और भी बहुत से मामलात हो कि उसके अंदर जितनी नाइंसाफियाँ हुई हैं, चाहे कानून बना गए हों जिसमें शरीयत के अंदर मदाखलतें हुई हों, चाहे ऐसा कानून दिया गया हो जिसमें दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में पर्टिकुलरली एक कम्युनिटी को कह दिया गया कि उस उनको नागरिकता नहीं मिलेगी, यानी कि मुसलमान को नागरिकता नहीं मिलेगी, बाकी सबको मिल जाएगी। ये जो नाइंसाफियाँ हुई हैं उसकी एवज में आपने देखा कि हमारे देश के अंदर आसमानी आफतें कितनी आ रही हैं। दस दस दिन में दो दो तूफान आ गए। हमने देखा है कि कोरोना के अंदर गरीब आदमी का क्या हशर हुआ है। हमने उस गरीब को देखा है जो अब दो जून की रोटी लिए अपने को बचा रहे थे और उनकी लाशों के टुकड़े हमने देखे हैं।
सर ये तो प्राकृतिक आपदा है, इसमें बीजेपी का क्या दोष है सर?
देखिए, हम, हम और आप और चाहे हिंदुस्तान के ज़्यादातर 99% लोग ये मानते हैं, हम सब धार्मिक लोग हैं, हम ये मानते हैं कि दुनिया का चलाने वाला और दुनिया में इंसाफ करने वाला कोई और है। अगर ज़मीन वाले जब इंसाफ नहीं करते हैं तो आसमान वाला इंसाफ करता है, और जब वो इंसाफ करता है तो उसमें if and but नहीं हुआ करता।
ये एस टी हसन हैं, समाजवादी पार्टी के नेता और उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद से सांसद। कह रहे हैं कि मोदी सरकार ने शरिया में दखल देने की कोशिश की, इसलिए भारत में कोरोना महामारी का प्रकोप हुआ, एक के बाद एक चक्रवात आए।
नेताजी हैं तो अपने वोटर को मोटिवेशन देने के लिए खबरों में बने रहने वाले बयान देते हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि चक्रवातों को लेकर मौसम विज्ञान की राय हसन साहब से अलग है। मोटा हिसाब ये कि जब समंदर गर्म होता है तो बड़ी मात्रा में भाप उठती है, फिर उससे बने बादल धरती के घूमने की वजह से गति पाते हैं और चक्रवात बन जाता है। लेकिन ये बातें तो पढ़े लिखों के लिए हैं, साइंस में भरोसा करने वालों के लिए हैं, हाई स्कूल में पढ़ाई जाती हैं। हो सकता है कि हाई स्कूल में जब ये पढ़ाया जा रहा हो तब नेताजी किसी और गुपत में लगे हों, लेकिन ये छूट उन्हें महामारी के मामले में नहीं दी जा सकती, क्योंकि एस टी हसन का पूरा परिचय है doctor S T Hasan. Doctor हैं, पीएचडी नहीं, मेडिसिन वाले, और तब भी वो ये नहीं समझ पाए कि कोरोना महामारी कैसे आई, या कहें कि समझते हैं लेकिन अपने समर्थकों को अंधेरे में रखना चाहते हैं, बरगलाना चाहते हैं। नेतागिरी की जितनी दुश्मनी वैज्ञानिक चेतना से हमारे देश में है, शायद ही कहीं और हो। हसन को यह समझना चाहिए कि भारत में अब भी एक बड़ा तबका कोरोना महामारी को लेकर अज्ञानता का शिकार है और रोकथाम में रुचि नहीं ले रहा है, इलाज में और टीके में भी नहीं। और जब ये लोग ऐसे बयान सुनते हैं जैसे सांसद जी ने दिए, तो बीच रास्ते से ही रास्ता बदल लेते हैं। हसन का बयान उन्हीं लोगों के लिए घातक है जिनका दिल लुभाने की वो कोशिश कर रहे हैं। दूसरी बात, हसन शरिया की दुहाई दे रहे हैं। ये बात समझ आती है कि धर्म और तर्क एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त नहीं हो सकते, लेकिन किसी भी धर्म में ये नहीं लिखा है कि अवैज्ञानिक, अतार्किक और बेवकूफ़ाना बातें करके उस पर धर्म का लेबल लगा दो। हसन को समझना चाहिए कि उनका बयान शरिया और इस्लाम दोनों की छवि खराब करता है। और तीसरी बात, ये देश किसी धार्मिक कानून से, शरिया से नहीं चलता है सांसद जी, संविधान से चलता है। शरिया से जहां चलता है पाकिस्तान में, उसका हाल देख लीजिए, उसके बगल में अफगानिस्तान है, तालिबान है, उसका हाल देख लीजिए, ईरान का हाल देख लीजिए, सऊदी अरब का हाल देख लीजिए। तो हम हिंदुस्तान वालों को, हमारे सांसद जी जिनको संविधान की पहरेदारी करना है, वो इस धार्मिक कानून की हमको वकालत ना करते दिखें तो बेहतर है। हसन भले एक पार्टी के नेता हों पर सांसद भी हैं, तो याद रखना चाहिए कि नेतागिरी के चक्कर में वैज्ञानिक चेतना ना भूलें और पार्टी लाइन के अपने वोटरों के चक्कर में संविधान ना भूलें। ऐसे ही कई और सांसद हैं, मसलन साध्वी प्रज्ञा, वो भी इस तरह के बयान देती रहती हैं। कई लोग हैं, हम जनता को इनसे सवाल करना चाहिए कि ये बहकी बहकी बातें क्यों करते हैं, पढ़े लिखों की तरह बातें करें।
भाई साहब, Bitcoin में ट्रेड करने के लिए कम से कम कितने पैसे चाहिए?
सिर्फ सौ रुपए में स्टार्ट कर सकते हो। And takes only five minutes. CoinSwitch Kuber download करो और Bitcoin में ट्रेड करो। फास्ट, क्रेडिबल, फ्लेक्सिबल। ट्रेड कर बेफिक्र।
अब दिन की सुर्खियों की तरफ चलते हैं।
पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना संक्रमण के एक लाख बत्तीस हजार तीन सौ चौंसठ नए मामले सामने आए, दो लाख सात हजार इकहत्तर मरीज ठीक हुए और दो हजार सात सौ तेरह मरीजों की मौत हो गई। अब कोरोना पर कुछ और अपडेट। कोरोना के कम होते मामलों को देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने अस्पतालों में बंद पड़ी ओपीडी सर्विस को बहाल करने का फैसला किया है। ये दो महीने से बंद थी। दूसरी सुर्खी अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से जुड़ी है। चुनाव में भले ही अभी करीब साल भर का समय हो, पर राजनीतिक खेमेबंदी शुरू हो गई। पिछले हफ्ते हमने उत्तर प्रदेश में बीजेपी हाईकमान को सरकार और संगठन से जुड़े लोगों से फीडबैक लेते देखा था। इस हफ्ते यही पंजाब में हो रहा है। चुनाव से पहले मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर के खिलाफ पार्टी के लोगों ने मोर्चा खोला। केंद्रीय नेतृत्व ने एक पैनल का गठन किया। आज कैप्टन अमरिंदर ने दिल्ली में इस पैनल से मुलाकात की, लेकिन उससे पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के तीन बागी विधायकों को कांग्रेस में शामिल किया। इसमें पूर्व नेता प्रतिपक्ष और मुल्त सीट से विधायक सुखपाल सिंह खैरा के साथ उनके दो साथी मौर से विधायक जगदेव सिंह कमलू और बहादुर से विधायक पीरमल सिंह धौला भी हैं। उधर ये भी अंदाजा लग रहा है कि प्रियंका गांधी के करीबी बताए जाने वाले नवजोत सिंह सिद्धू की बगावत पर कैप्टन अमरिंदर ने कहा है कि बागी खेमे को आला कमान से या उसके लोगों से सहयोग मिलता है। तो पंजाब में कांग्रेस में आपसी सिरफुटव्वल जारी है। दूसरी तरफ यूपी में बसपा प्रमुख मायावती ने अपनी ही पार्टी के विधानमंडल दल के नेता लालजी वर्मा, जो विधायक भी हैं, और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रामअचल राजभर को पार्टी से निष्कासित कर दिया। दोनों नेता लंबे समय से बसपा से जुड़े थे। लालजी वर्मा पांच बार के विधायक हैं। दोनों को बसपा सुप्रीमो मायावती का करीबी माना जाता था। 2017 के विधानसभा चुनाव में बसपा के टिकट पर 19 विधायक जीते थे। इनमें से 9 को निलंबित कर दिया गया, बचे 10। एक सीट बसपा उपचुनाव में हार गई, बचे 9 और अब ये दो निकाल दिए गए तो मायावती की पार्टी के 7 विधायक बचे हैं विधानसभा में। तीसरी सुर्खी दिल्ली हाईकोर्ट से है। हाईकोर्ट ने अभिनेत्री जूही चावला की ओर से 5G testing को लेकर दायर याचिका को खारिज कर दिया। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि ऐसा लगता है कि पब्लिसिटी के लिए इसे दायर किया गया। याचिकाकर्ता ने कानूनी प्रक्रिया का गलत इस्तेमाल किया, कोर्ट का समय बर्बाद किया। कोर्ट ने इसके लिए जूही चावला पर 20 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया। हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस से उस शख्स की पहचान करने और उचित कार्रवाई के लिए भी कहा जिसने इस मामले की सुनवाई के दौरान जूही चावला के गाने गाने शुरू कर दिए थे। अगली सुर्खी आरबीआई के एक फैसले ने बनाई। अक्सर ऐसा होता है कि जिस दिन अकाउंट में सैलरी आनी होती है उस दिन बैंक में शनिवार, रविवार या किसी त्योहार की वजह से छुट्टी होती है तो सैलरी एक दो दिन बाद आती है। या कई बार ऐसा होता है कि ऑटोमेटिक पेमेंट के जरिए लोन की ईएमआई भरने वाले लोग बैंक में छुट्टी होने की वजह से लेट हो जाते हैं और तब एक्स्ट्रा चार्ज देने पड़ते हैं। आरबीआई ने कहा कि अब ऐसा नहीं होगा। रिजर्व बैंक ने कहा है कि एनएसीएच की सुविधा पूरे साल सातों दिन उपलब्ध रहेगी। ये एनएसीएच क्या है? एनएसीएच यानी कि नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस। ये एक बल्क पेमेंट सिस्टम है, यानी कि एक साथ ढेर सारे लोगों को पेमेंट की सुविधा। इसका उपयोग लोगों के खाते में सैलरी, पेंशन, लाभांश या सब्सिडी भेजने के लिए किया जाता है। इसके अलावा लोगों के खाते से लोन की EMI, insurance premium, mutual fund की किश्त, बिजली और पानी के बिल भी इसी ऑटोमेटिक तरीके से कटते हैं। एनएसीएच की सुविधा अभी तक बैंक हॉलिडे के दिन नहीं मिलती थी, जिसकी वजह से लोगों को तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। आरबीआई ने घोषणा की है कि 1 अगस्त 2021 से एनएसीएच की सुविधा साल भर सातों दिन उपलब्ध रहेगी। ये थी सुर्खियां। अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर की तरफ। बड़ी खबर में अब बात कोरोना वैक्सीन की। वैक्सीन की भारी कमी के बीच अब केंद्र की मोदी सरकार कुछ कोर्स करेक्शन करने में लगी है। सरकार ने पहले से चली आ रही वैक्सीन खरीद की नीति में एक बदलाव किया। उस वैक्सीन के डोज बुक करवा दिए जो अभी लॉन्च भी नहीं हुई। केंद्र सरकार ने बायोलॉजिकल ई वैक्सीन के 30 करोड़ डोज बुक करवाए हैं और उत्पादन में सहयोग के लिए भारत सरकार वैक्सीन की डिलीवरी से पहले ही डेढ़ हजार करोड़ रुपए भी देगी। ये वैक्सीन अभी तैयार नहीं है। इस वैक्सीन का नाम है कोर्बेवैक्स। अमेरिका में ह्यूस्टन की बेलर कॉलेज ऑफ मेडिसिन में पिछले साल से ही वैक्सीन पर रिसर्च शुरू हो गई थी। भारत में इसका करार बायोलॉजिकल ई कंपनी के साथ है। माना जा रहा है कि ये सबसे सस्ती मेड इन इंडिया vaccine होगी। सरकार अगर 30 करोड़ वैक्सीन डोज के लिए डेढ़ हजार करोड़ रुपए दे रही है तो 50 रुपए प्रति डोज का हिसाब बैठता है। अभी कोविशील्ड के लिए केंद्र की सरकार डेढ़ सौ रुपए प्रति डोज दे रही है। इसकी एक तिहाई लागत में ही बायोलॉजिकल ई वैक्सीन मिल सकती है। हालांकि अभी इसकी फाइनल कीमत तय नहीं है। तय इसलिए नहीं क्योंकि अभी वैक्सीन लॉन्च ही नहीं हुई। तो कब लॉन्च होगी? अगस्त के महीने तक। 40 दिन पहले इसके तीसरे फेज का ट्रायल शुरू हुआ था। ये 2 महीने और चलेगा। ट्रायल का रिजल्ट कंपनी ड्रग कंट्रोलर को सौंपेगी और इसके आधार पर इमरजेंसी यूज का लाइसेंस मिलेगा। यानी अभी इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना होगा। ये पहली बार है कि नरेंद्र मोदी सरकार ने लाइसेंस मिलने से पहले ही वैक्सीन बुक करवाई हो। वैक्सीन की किल्लत के बीच केंद्र सरकार पर सवाल उठे थे कि जब दुनिया के और देश पिछले साल ही वैक्सीन बुक करवा रहे थे तो हमारी सरकार क्यों पीछे थी, हमने वैक्सीन क्यों नहीं बुक कराई थी। अमेरिका, इंग्लैंड जैसे देशों ने पिछले साल ही वैक्सीन बुक करवा ली थी। जब मॉडर्ना और फाइजर के ट्रायल चल रहे थे तभी बुकिंग के ऑर्डर आने शुरू हो गए थे, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। ट्रायल के बाद वैक्सीन की आधिकारिक अनुमति मिलने का इंतजार किया। इस साल जनवरी में जब कोविशील्ड और कोवैक्सीन को इमरजेंसी यूज परमिशन मिली, उसके बाद सरकार ने ऑर्डर दिया, इसलिए हमारे पास विकल्प कम रह गए थे। कोरोना की दूसरी लहर से लड़ने के लिए जब तेज गति से टीकाकरण की जरूरत हुई तो टीके कम पड़ने लगे। कोविशील्ड और कोवैक्सीन के अलावा बाहर से टीके लेने की जरूरत पड़ी, लेकिन ऑर्डर पर्याप्त संख्या में बुक नहीं हो पा रहे थे। मई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान स्वास्थ्य मंत्रालय में संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा था कि फाइजर और मॉडर्ना ने सरकार को बताया है कि उनके ऑर्डर पहले से फुल हैं, यानी हमने बुकिंग में देरी कर दी। हालांकि सरकार ने कभी खुले तौर पर यह नहीं माना कि उसकी टीका खरीदने की नीति में कोई खामी है या टीके पर्याप्त नहीं। वैक्सीन पर्याप्त हैं वाली बात सरकार ने तब भी कही जब विदेश में वैक्सीन भेजने पर सवाल उठे। मार्च में विदेश मंत्रालय ने वैक्सीन मैत्री पर संसद में जवाब दिया था। कहा था कि देश में पर्याप्त वैक्सीन होने के आधार पर ही विदेश में भेजने का फैसला लिया गया। टीके की घरेलू जरूरत को लगातार मॉनिटर किया जा रहा है।
ऐसे जवाबों से सरकार लगातार अपनी वैक्सीन पर विजन को सही बताती रही, लेकिन देश में सबसे बड़े टीकाकरण के लिए टीके कितने पर्याप्त हैं ये अब सबके सामने है और ऐसा कहने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए कि टीके बुक कराने का जो काम अमेरिका जैसे देश पिछले साल कर रहे थे, हमारी सरकार को करना चाहिए था। जो नहीं हुआ उसका नतीजा हम सब भुगत रहे हैं। अब सरकार कोर्स करेक्शन कर रही है, ये अच्छी बात है, देर से ही सही गलती सुधारी जा रही है। अब बात करेंगे उन कोरोना वॉरियर डॉक्टर्स की जिनके लिए हमारी सरकारों ने थाली और ताली बजवाई थी, फूल बरसाए थे, खूब मान सम्मान हुआ था, होना भी चाहिए। लेकिन यही डॉक्टर जब सरकार से कुछ मांगते हैं तो बात सरकार को पसंद नहीं आती और फिर तीन हज़ार डॉक्टर एक साथ इस्तीफा देते हैं। मध्य प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से यही हो रहा है। इकतीस मई से जूनियर डॉक्टर हड़ताल पर हैं, सरकार से अपनी कुछ मांगें मनवाने के लिए। सरकार की तरफ से कोई ठोस जवाब नहीं आया तो डॉक्टर्स ने हड़ताल खत्म नहीं की। सरकार कह रही है कि कोरोना के दौर में डॉक्टर हठधर्मिता कर रहे हैं, डॉक्टर कह रहे हैं सरकार हमसे बात तक करने नहीं आई। ये मामला मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में भी गया। शैलेंद्र नाम के एडवोकेट ने याचिका दायर कर कहा कि कोरोना के दौर में डॉक्टरों की हड़ताल से संकट बढ़ जाएगा। गुरुवार को हाईकोर्ट का फैसला आया, हड़ताल को गैरकानूनी बताते हुए खत्म करने का आदेश दिया और नहीं करने पर सरकार से कड़ी कार्रवाई करने को कहा। इसके बाद मध्य प्रदेश की सरकारी मेडिकल कॉलेजों के तीन हज़ार से ज्यादा जूनियर डॉक्टरों ने एक साथ इस्तीफा दे दिया। इसके साथ ही अस्पतालों से वो तस्वीरें भी आने लगी जो आमतौर पर डॉक्टर्स की हड़ताल के दौरान आती हैं। डॉक्टर्स की कमी से मरीजों की परेशानी की तस्वीरें। डॉक्टर्स पर आरोप लग रहे हैं कि वो कोरोना महामारी के दौरान सरकार को ब्लैकमेल कर रहे हैं, लेकिन जूनियर डॉक्टर्स एसोसिएशन का कहना है कि ये उनकी पुरानी मांगे हैं, इसके लिए वो छह महीने में कई बार प्रदर्शन कर चुके हैं। इस साल छह मई को भी पूरे मध्य प्रदेश में हड़ताल रखी थी, पर 24 घंटे से पहले खत्म कर दी, क्योंकि स्वास्थ्य मंत्री ने मांगे मानने का मौखिक भरोसा दिया था, लेकिन इस भरोसे के बाद कोई लिखित आदेश नहीं निकाला गया। डॉक्टर कह रहे हैं कि अब तक मांगे मानने का कोई संकेत नहीं मिला, इसलिए दोबारा हड़ताल करनी पड़ी। तो डॉक्टर सरकार से चाहते क्या हैं, उनकी मांगे क्या हैं? हड़ताल कर रहे डॉक्टर्स का कहना है कि तीन साल पहले स्टाइपेंड या वेतन में छह फीसदी बढ़ोतरी का वायदा किया गया था, वो नहीं हुआ तो अब चौबीस फीसदी हाइक दी जाए, जिसमें छह फीसदी कोरोना इंसेंटिव भी हो। आगे से हर साल छह फीसदी की वेतन में बढ़ोतरी हो। डॉक्टर या उनके परिवार को कोरोना होने पर अस्पताल में बेड की प्राथमिकता दी जाए। सुरक्षा के लिए कोरोना ब्लॉक के सामने पुलिस चौकी स्थापित की जाए। जितना जल्दी हो सके थर्ड ईयर की पीजी परीक्षाएं करवाई जाएं। रेजिडेंट डॉक्टर्स के लिए एक साल गांव में सेवा देने वाली शर्त में छूट दी जाए, क्योंकि कोरोना में ड्यूटी दी है।
सारे जूनियर डॉक्टर्स की एक्चुअली पिछले छह महीने से यही डिमांड रही है सारे जूनियर डॉक्टर्स की पूरे मध्य प्रदेश में कि पहली है सेफ्टी और सिक्योरिटी सारे जूनियर डॉक्टर्स की, क्योंकि बहुत वायलेंस के एपिसोड्स देखे गए हैं पिछले एक साल में कोरोना काल में, जो कि ज़्यादा बढ़ गया है। और हमें आ, सरकार से ये उम्मीद थी कि वो सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए कुछ पुलिस फोर्स बढ़ाएंगे हमारी। दूसरी हमारी डिमांड ये थी कि आ, जब भी हम लोग कोरोना में काम करते हैं, हमारे साथ ही बहुत रिस्क रहता है कि हम इन्फेक्ट हो सकते हैं और क्योंकि हम इन्फेक्ट हो सकते हैं, हम अपनी फैमिलीज़ को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो हमारी ये डिमांड थी कि अगर हम लोग इन्फेक्ट हो या हमारी फैमिलीज़ इन्फेक्ट हो तो हमें प्रायोरिटी बेसिस पे बेड्स मिले हॉस्पिटल में और ट्रीटमेंट मिले। तीसरी हमारी ये डिमांड थी कि आ, हमारा जो ग्रामीण क्षेत्र बॉन्ड है एक साल का, वो माफ किया जाए या उसके लिए कमेटी एटलीस्ट बैठी जाए जिससे डिसाइड हो सके कि क्योंकि हमने ऑलरेडी एक साल कोरोना काल में बस कोरोना की ही सर्विस दी है, तो एक तरीके से सरकार की सर्विस देना ही है। चौथी हमारी थी कि क्योंकि हमने एक साल जो है कोरोना में काम करके हमारा बहुत एकेडमिक लॉस हुआ है, तो हमारी ट्यूशन फीस जो है वो माफ करी जाए। उसके बाद हमारी ये डिमांड थी कि 2018 में आ, हमें गवर्नमेंट ने ये वादा किया था कि हर साल सिक्स परसेंट स्टाइपेंड इंक्रीज करेंगे बेसिक स्टाइपेंड से, और ये वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ है। इसके अलावा जो हमारे फाइनल ईयर पीजीज हैं, जिनका अभी जो टेन्योर है, पूरे हमारे तीन साल का जो कोर्स होता है उसका टेन्योर अभी काफी आगे बढ़ गया है, तो ये जो टाइम है जो वो अपने समय से आगे का काम कर रहे हैं वो सीनियर रेजिडेंसी में काउंट हो और उनका ये जो समय है एक्स्ट्रा ये बॉन्ड से हटे। Madhya Pradesh medical sciences university Jabalpur में जो है, उन्होंने हमारे फाइनल ईयर पीजीज की जो कि अभी एग्जाम देने वाले हैं, जिनका एग्जाम काफी समय से डिले ही हो रहा है, उनकी एनरोलमेंट कैंसिल कर दी। तो ये गवर्नमेंट की तरफ से एक पहला एक्शन था जूनियर डॉक्टर्स के खिलाफ, तो हमने इसका ऐसे ही विरोध किया है, सारे जूनियर डॉक्टर्स ने इस्तीफा दे दिया है। वो हमें पिछले छह महीने से बोल रहे हैं कि वो हमारी मांगे पूरी कर देंगे और ये मांगे वो बार बार दोहराते भी रहते हैं। जैसा पहले पिछले महीने उन्होंने 24 प्रतिशत का बोला था, पिछले महीने उन्होंने ही बोला था कि वो 24 प्रतिशत हमारी स्टाइपेंड बढ़ाएँगे, हमने ये आगे से नहीं बोला था और उन्होंने हमें वादा भी कर दिया था। पर सेवा के चलते हमें पता था कि पिछले महीने काफी कोरोना के मरीज काफी ज्यादा बढ़ गए थे, तो हमने जो एक दिन की स्ट्राइक करी थी वो हमने एक दिन के अंदर अंदर ही कॉल ऑफ कर दी थी, क्योंकि उन्होंने हमें वादा किया, उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि इसका एक लिखित ऑर्डर निकल जाएगा, जो कि नहीं हुआ। तो वो बोलते तो हैं पर इसमें कुछ, इसका कुछ रिटर्न ऑर्डर नहीं निकाल पाते हैं।
सरकार पर आरोप है कि वो प्रदर्शनकारी डॉक्टर से बात करने को तैयार नहीं। इसके बजाय एसोसिएशन के नेताओं के घर पुलिस भेजकर उनको धमकाया जा रहा है, हड़ताल खत्म करने का दबाव बनाया जा रहा है। ये आरोप प्रदर्शनकारी डॉक्टरों के हैं। अब सरकार का पक्ष जान लेते हैं। मध्य प्रदेश के मेडिकल शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कहा है कि सरकार ने डॉक्टरों की स्टाइपेंड बढ़ाने वाली मांग मान ली है, पर वो गाँव में ड्यूटी के लिए नहीं जाना चाहते। सुनिए मंत्री जी का बयान।
तो हाईकोर्ट ने, सम्माननीय हाईकोर्ट ने जो निर्देश दिया उसका पालन सबको करना चाहिए। हम तो पहले से संवाद स्थापित करते हैं, अभी भी बातचीत कर रहे हैं, हमने उनकी सब आगे बातें मान ली हैं।
और वो क्यों गुमराह होकर इस तरह से हड़ताल कर रहे हैं? मरीजों के खिलाफ ब्लैकमेलिंग ठीक नहीं है, मरीजों से ब्लैकमेलिंग अच्छी बात नहीं है। और जैसा हाई कोर्ट ने कहा है उसका सम्मान सबको करना चाहिए। सम्माननीय हाई कोर्ट ने यदि कोई निर्देश दिया तो उसका पालन सबको करना चाहिए।
जूनियर डॉक्टर कह रहे हैं कि सरकार आश्वासन तो देती है लेकिन हमारे साथ न्याय करती नहीं, हमारी जो मांग है उस पर विचार तो कर रही है, वो आश्वासन दे रही है।
इस समय पर इस समय पर हड़ताल करना ठीक है, मरीजों से ब्लैकमेलिंग करना ठीक है। मैं तो स्वयं बातचीत करता हूं, उनको हमने छह सत्रह प्रतिशत स्टाइपेंड बढ़ा दिया। अब वो ये कह रहे हैं हम गांव में नौकरी नहीं करेंगे, गांव में बॉन्ड को पूरा नहीं करेंगे, तो फिर गांव के मरीजों का क्या होगा? ये मरीजों के खिलाफ ठीक बात नहीं है।
तीन हजार ने इस्तीफा दे दिया, आपको लगता है?
इस्तीफा किस बात का? ये तो स्टूडेंट है, इस्तीफा किस बात का दिया मुझे अभी समझ में नहीं आ रहा।
तो मंत्री जी के हिसाब से सरकार ठीक है, सारी कमी हड़ताल कर रहे डॉक्टर्स की है। आज 4 जून है, यानी हड़ताल का पांचवा दिन। मध्य प्रदेश जैसे राज्य में जहां डॉक्टर पहले से कम है, 3000 डॉक्टर्स के इस्तीफे का संकट हम समझ सकते हैं। सरकार और डॉक्टर के इस झगड़े का नुकसान मरीजों को हो रहा है। बड़ी जिम्मेदारी सरकार की है। डॉक्टर से बात कर भरोसे में लें, कोई बीच का रास्ता निकालें, मांग पर जो फैसले लें उनका लिखित प्रमाण दें ताकि संकट खत्म हो। एक बात और, डॉक्टर जो ये कह रहे हैं कि हम ग्रामीण इलाकों में सेवा नहीं करेंगे, मैं व्यक्तिगत रूप से इस मांग से कतई सहमत नहीं हूं। अगर सरकारी कॉलेजों में पढ़ने वाले, भारी सब्सिडी वाले इन मेडिकल कॉलेजेस से पढ़े डॉक्टर्स ग्रामीण इलाकों में जाकर गांव वालों की सेवा नहीं करेंगे, ड्यूटी नहीं करेंगे, तो उनके हिस्से की ड्यूटी करने के लिए कौन आएगा? आपका दायित्व तो बनता है समाज के प्रति, इसलिए अपनी जायज मांगे मानिए, चाहे पुलिस चौकी की मांग हो, चाहे परिवार की सुरक्षा की मांग हो, चाहे सही वेतन की मांग हो, लेकिन ग्रामीण इलाकों में सेवा नहीं करेंगे, ये मांग समझ से परे है। हम उम्मीद करते हैं कि डॉक्टरों और सरकार के बीच का ये टकराव जल्द सुलझे। आज के Lallantop शो में इतना ही। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। शुभ रात्रि।